हजारों मुसलमानों ने अयोध्या पहुंचकर जो किया, देखकर आप भी हैरान हो जाएंगे। पूरा मामला जानने के लिए बने रहिए इस वीडियो के अंत तक। दोस्तों, लंबे इंतजार के बाद भव्य और दिव्य श्री राम मंदिर बनकर तैयार हो गया है और रामलला अपने गर्भगृह में विराजमान हो चुके हैं। इसके बाद लगातार अयोध्या से जाति, धर्म और मजहब से ऊपर उठकर संदेश दिया जा रहा है। कोई समूह से चलकर तो कोई पैदल नंगे पांव चलकर अपने अपने तरीके से आराध्य को खुश करने में जुटा हुआ है। वहीं राम मंदिर पहुंचने में मुस्लिम भी पीछे नहीं है। लखनऊ से भक्तों का एक जत्था अयोध्या पहुंचा और रामलला का दर्शन पूजन किया। भक्तों ने भगवान से आशीर्वाद मांगा है कि लखनऊ को लखनपुरी के नाम से जाना जाए और वहां पर भगवान लक्ष्मण की प्रतिमा भी लगाई जाए। अयोध्या के राम मंदिर में गर्भगृह में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा हो गई है। सामने आई तस्वीरों में रामलला की प्रतिमा को देख लोग मंत्रमुग्ध हो गए। प्राण प्रतिष्ठा के दौरान श्री राम जन्मभूमि मंदिर परिसर के ऊपर हेलीकॉप्टर से फूलों की वर्षा की गई। लोगों में खूब उत्साह देखने को मिला। साथ ही पूरा अयोध्या जय श्री राम के नारों से गूंज उठा। अयोध्या में जब से प्रभु श्री राम अपने भव्य महल में विराजमान हुए हैं, तब से लाखों की संख्या में राम भक्त धर्मनगरी अयोध्या पहुंच रहे हैं। जाति, पंथ, मजहब को छोड़ प्रभु श्री राम की भक्ति में लीन हर कोई अयोध्या पहुंचकर जय श्री राम का घोष करता नजर आ रहा है। हिंदू से लेकर मुसलमानों तक हर कोई राम की भक्ति में लीन नजर आ रहा है। लेकिन इन भक्तों की भीड़ में आखिर कौन है ये मुसलमान जो खुद को सनातनी और प्रभु श्री राम का वंशज बता रहे हैं? आखिर मुसलमानों का मंदिर में क्या काम? दोस्तों, हजारों की संख्या में सनातनी मुसलमान प्रभु श्री राम के दर्शन करने के लिए बड़े हर्षोल्लास से अयोध्या मंदिर पहुंच रहे हैं। खुद को श्री राम का वंशज बताने वाले सैकड़ों सनातनी मुसलमान लोग दर्शन हेतु बड़े ही उत्साहित नजर आ रहे हैं। सनातनी मुसलमान की bhagwan ram के लिए ऐसी भक्ति देखकर पाकिस्तान और ओवैसी भी अब तिलमिला उठे हैं। लेकिन कौन है ये मुसलमान, ये प्रभु श्री राम में जो गहरी आस्था रखते हैं? जानेंगे सब कुछ, बस आप इस वीडियो के अंत तक हमारे साथ बने रहिएगा। आगे चलने से पहले अगर आप सच्चे सनातनी हैं, सच्चे राम भक्त हैं, तो वीडियो को लाइक करके कमेंट सेक्शन में जय श्री राम ज़रूर लिखें और इसी तरह की वीडियोस की अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, 22 जनवरी 2024 को राम मंदिर में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा हुई और अगले दिन 23 जनवरी को राम मंदिर के दरवाजे आम दर्शनार्थियों के लिए खोल दिए गए, जिसकी वजह से मंदिर के बाहर लाखों श्रद्धालुओं की भीड़ लग गई और भगदड़ जैसा माहौल बन गया। लेकिन प्रभु श्री राम की कृपा ऐसी थी कि एक भी भक्त का बाल भी बांका नहीं हुआ और पाँच लाख भक्तों ने पहले दिन बड़े ही अच्छी तरह से रामलला के दर्शन किए। लेकिन अचानक से तीन से चार मुस्लिम महिलाएं बुर्खा पहने हुए और कुछ मुस्लिम महिलाएं भगवा वस्त्र पहने हुए राम मंदिर परिसर में दिखाई दी, जिस वजह से कुछ लोगों को उनके ऊपर शक होने लगा कि कहीं ये मुस्लिम समुदाय की कोई चाल तो नहीं है, कहीं उन्होंने राम मंदिर के लिए कोई साजिश तो नहीं रची है, क्योंकि पिछले कुछ समय से अयोध्या में कुछ मुसलमानों द्वारा कुछ क्षेत्रों में ऐसे बयान दिए गए थे जिसमें वो पूरी तरह से राम मंदिर बनने से असंतुष्ट नजर आ रहे थे। उनका कहना था कि जिस दिन हमारी सरकार होगी उस दिन हम मंदिर को तोड़ देंगे। ऐसे कई बयान आने के बाद अयोध्या में भारी सुरक्षा बढ़ाई गई थी। उत्तर प्रदेश पुलिस ने अयोध्या और उसके आसपास लगभग 12,000 सुरक्षा कर्मियों को तैनात किया। 10,000 सीसीटीवी लगाए गए। इनमें से लगभग 400 सीसीटीवी मंदिर के आसपास और येलो जोन में हैं। तब सभी लोगों को इन मुस्लिम महिलाओं के ऊपर बहुत ज़्यादा संदेह हो रहा था, तो पुलिस के कुछ अधिकारियों ने उन महिलाओं को पूछताछ के लिए बुलाया। तब उन्होंने जो जवाब दिया सुनकर अधिकारियों के भी रोंगटे खड़े हो गए। उन तीन से चार महिलाओं का कहना था कि वे रामलला के दर्शन करना चाहते हैं। उनकी कई सारी सहेलियां भी प्रभु श्री राम के दर्शन करना चाहती हैं, लेकिन वे आज आ नहीं सकी। लेकिन आज हम हिम्मत करके अपने घर पर लड़ाई करके प्रभु श्री राम के दर्शन करने पहुंचे हैं। लेकिन प्रभु श्री राम ने मुस्लिम वर्ग की उन महिलाओं पर ऐसी क्या कृपा करी थी कि वो आज राम जी की भक्ति में लीन हो गई थी। आगे वीडियो में वो सच्चाई भी आपको पता चलेगी। जोया नाम की एक मुस्लिम महिला ने सच बताते हुए कहा कि मेरा पति रोजाना शराब पीकर मुझ पर हाथ उठाता था और मेरे अलावा और भी कई औरतों के साथ उसके रिश्ते थे। एक दिन गुस्से में आकर उसने मुझे तीन बार तलाक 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 कहा और मुझे मेरे हाल में मेरे बच्चों के साथ लवारिस छोड़ दिया और उसके बाद वो मुझसे मिलने फिर कभी भी नहीं आया। लेकिन जब मोदी जी ने तीन तलाक बिल पास करवाया, मेरे साथ साथ कई मुस्लिम बहनों को न्याय मिला। प्रधानमंत्री मोदी पर श्री राम की कृपा है, वे युग पुरुष हैं और अब हम भी उन्हीं राम जी की शरण में जाना चाहते हैं ताकि हमारा भी उद्धार हो। सभी मुस्लिम महिलाओं का कहना था कि सनातन धर्म अजर है, अमर है। हमें कन्वर्ट हुए भी 200 से 250 साल ही हुए हैं। हमारे पूर्वज भी कभी ना कभी हिंदू ही हुआ करते थे, जिनसे ज़बरदस्ती इस्लाम कबूल करवाया गया। हिंदुस्तान में रहने वाला एक एक शख्स राम का है और राम हमारे हैं। सनातन धर्म में औरतों का सम्मान किया जाता है, यहाँ पर उन्हें कदम से कदम मिलाकर आगे बढ़ाया जाता है, उनके साथ रिश्ता सात जन्मों तक निभाया जाता है। अब प्रभु श्री राम हमारे भी आदर्श हैं और हम उनके दर्शन करना चाहते हैं। इसके बाद कड़ी सुरक्षा में उन तीन मुस्लिम महिलाओं को रामलला के दर्शन कराए गए। इसके बाद उन्होंने मंदिर परिसर में जय श्री राम जय श्री राम के नारे भी लगाए। रामलला के प्राण प्रतिष्ठा समारोह में सनातन धर्म के अलावा तमाम पंथ के धर्म गुरुओं और प्रतिनिधियों को भी आमंत्रित किया गया था। अयोध्या में आयोजित इस समारोह में वीवीआईपी मेहमानों के बीच एक मुस्लिम धर्मगुरु भी बैठे दिखे, जिनका मानना है कि राम सबके हैं, लेकिन कौन है ये शख्सियत। ayodhya ram mandir प्राण प्रतिष्ठा समारोह में पहुंचे मुस्लिम धर्म गुरुओं का नाम इमाम उमेर अहमद इलियासी है। वो अखिल भारत इमाम संगठन के मुख्य इमाम हैं। रामलला की प्राण प्रतिष्ठा समारोह में पहुंचे इमाम उमेर अहमद इलियासी ने कहा कि ये बदलते भारत की तस्वीर है। आज का भारत नवीन और उत्तम है।
मैं यहाँ पैगाम मोहब्बत लेकर आया हूँ। हमारे इबादत के तरीके और पूजा पद्धति अलग हो सकती है, हमारी आस्थाएं ज़रूर अलग हो सकती हैं, लेकिन हम हमारा सबसे बड़ा धर्म इंसान और इंसानियत का है। आइए हम सब मिलकर इंसानियत को बरकरार रखें। दूसरी बात यह है कि हम सब भारतीय हैं, भारत में रहते हैं, इसीलिए हम सबको चाहिए कि हम अपने देश को मजबूत करें। हमारे लिए राष्ट्र सर्वोपरि है। ये सभी दृश्य देखने के बाद ऐसा लगता है कि मानो मुस्लिम वर्ग अपने खून को पहचान चुका है, मानो वे राम को अपना चुके हैं, या फिर ये इनकी कोई दोगली चाल है। आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, क्योंकि मुंबई से सटे मीरा रोड पर दो समुदायों के बीच झड़प के कई वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुए। अबू शेख नाम के एक व्यक्ति का एक वीडियो वायरल हुआ जिसमें वो लोगों को उकसा रहा था। दरअसल रविवार रात दस बजकर तीन मिनट के आसपास हिंदू समाज के लोग नया नगर से बाइक और अन्य गाड़ियों से धार्मिक नारेबाजी करते हुए गुजर रहे थे। इसी दौरान मुस्लिम समुदाय के कुछ लोगों ने उन्हें रोका और वहां से जाने को कहा। बातचीत थोड़ी देर में झगड़े में तब्दील हो गई और उपद्रवियों ने अल्लाह अकबर का नाम नारा लगाते हुए उनकी गाड़ियों पर हमला कर दिया। इस दौरान एक महिला के सिर पर चोटें भी आई। दोस्तों, सनातन धर्म अजर है, अमर है, सत्य है। सनातनियों में हौसला है लेकिन धैर्य भी है। आज तक सनातनियों ने कई जुल्म सहे हैं, अपने मंदिर को अपनी आंखों के सामने टूटते देखा है। कई साधु संतों ने धर्म की रक्षा करने के लिए अपने सीने पर गोली खाई है, कार सेवकों ने बलिदान दिया है। शौर्य और हौसला होने के बावजूद भी कानून को अपना हथियार बनाकर ईमानदारी के साथ अपने अधिकार के लिए लड़ना और फैसला आने के बाद ही मंदिर निर्माण का कार्य शुरू किया गया था। यही हमारा धैर्य है, सनातन धर्म जो हमें सिखाता है कि सभी को साथ लेकर चलो, सभी को अपना परिवार मानो, वासुदेव कुटुंबकम। वहीं आपको बता दें कि अयोध्या में भगवान श्री राम का दर्शन करने आए सनातनी मुसलमानों ने कहा कि पाकिस्तान एक कंगाल देश बन चुका है, जहां के परेशान हिंदू खुद कह रहे हैं कि हमें भारत देश में मिला लो। इसके अलावा आज जो हम सभी सनातनी मुस्लिम भाई अयोध्या में प्रभु श्री राम का दर्शन करने के लिए आए हैं तो वो सिर्फ प्रधानमंत्री मोदी और मुख्यमंत्री योगी के आह्वान पर आए हैं। भगवा धारण किए डॉक्टर मोहम्मद सोहेल तो वहीं लखीमपुर खीरी के छोटे खान हिंदू मुस्लिम एकता और भाईचारे का संदेश लेकर लखनऊ से अयोध्या के लिए पैदल यात्रा पर निकले और उनका ये भाईचारे का संदेश केवल देश ही नहीं बल्कि पूरे विश्व तक फैलेगा। इसके अलावा मुसलमान के जत्थे ने असदुद्दीन ओवैसी को बोला कि इतना बड़ा हुजूम के राम मंदिर में जाना उनके लिए एक सबब के समान है। तो ऐसे में आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी, इंटरेस्टिंग लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इसी तरह की वीडियोस की अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि नए वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।